तो गाइज फाइनली Shiba Inu ने अनवील किया है रॉकेट पॉन्ड के जो कंसेप्ट था मेटावर्स को लेके, उसको यहाँ पर थोड़ी सी एक झलक देखने को मिली है। आखिरकार क्या चीज़ है ये रॉकेट पॉन्ड और क्या कुछ इसका कंसेप्ट है मेटावर्स से रिलेटेड, चलिए इसको पूरा डिटेल से जानते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको पता ही होगा भाई जुलाई में एक पार्टनरशिप की थी Shiba Inu ने टीटीएफ यानी थर्ड फ्लोर के साथ, तो वहां से इस प्रोजेक्ट की विजुअलाइजेशन स्टार्ट हो चुकी थी। और अगर एक आसान भाषा में बोला जाए इसको भाई रॉकेट, ये जो नाम दिया रॉकेट पॉन्ड यहाँ पर, तो ये Shiba Inu की मारे तो मान के चल रहे हैं ये भाई एक ऐसा रॉकेट है जो Shiba Inu के प्राइस को मून तक ले जाएगा, गोइंग टू the moon. और यहाँ पर इन्होंने भी ये लिखा है rocket based on is widespread adoption of the crypto space to signify that the value of an asset class is going to the moon. जैसे कि ऑलरेडी हुआ या Shiba Inu स्टार्टिंग से यही बोलता है भाई जो प्राइस है to the moon, to the moon जाने वाला है Shiba Inu का बहुत ही जल्द यहाँ पर। और ज़्यादा अगर इसको डिटेल से जाने तो यहाँ पर आप एक पिक्चर भी देख रहे होंगे और ये देखिए यहाँ पर इसके बीच में आपको कुछ हिडन चीज़ें भी दिख रही होंगी, जैसे हिडन चीज़ें जैसे रिसोर्ट टाइप हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए इधर यहाँ पर जहाँ पर मैं एरो का निशान ले रहा हूँ तो यहाँ पर ये दिख रहे होगा आपको हिडन रिसोर्स, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज को भी क्या लिखा है, the first concept of the rocket pond is depicted in the black and white, it give the feeling of a hidden resort situated inside a mountain. The environment is also saturated with clear water and wildlife as well as resort building and extend to mountain. अब यहाँ पर इसको आसान भाषा में बोला जाए तो ये सीधा Crypto मार्केट को लेके यहाँ पर दावा कर रहे हैं Shiba Inu, मतलब इस प्रोजेक्ट के दौरान ये बोल रहे हैं जब इस प्रोजेक्ट को लॉन्चिंग की जाएगी मेटावर्स के बीच में तब क्या चीज़ होगा। यहाँ पर अभी तो ये माउंटेन की तरफ बड़े बड़े असेट्स दिख रहे हैं, बड़े बड़े क्रिप्टो करेंसीज दिख रही हैं और जो ये छोटे छोटे रिसोर्ट दिख रहे हैं यहाँ पर अभी हम हैं, लेकिन उसके बाद हम बहुत ही जल्दी सारे उस पर छा जाएंगे। इसीलिए यहाँ पर इन्होंने वर्ड दिया है इसको गोइंग टू the moon. यहाँ पर नेक्स्ट अगर बात करें Shiba Inu से रिलेटेड बर्निंग की, तो बर्निंग आपको पता भाई लगातार बर्निंग बेसिस पे जा रही है, जैसे Shiba Inu बर्न पोर्टल के थ्रू लगातार जा रही है यहाँ पर। और अगर बात करें लास्ट 24 our की बर्निंग की, तो लास्ट 24 our के बीच में 145 मिलियन Shiba Inu tokens को बर्न किया गया है 6 ट्रांजैक्शन के थ्रू। और बात करें अगर बीते हुए एक घंटे की, तो एक घंटे में पिछले 1 मिलियन Shiba Inu tokens को बर्न किया गया है सिर्फ एक सिंगल ट्रांजैक्शन में। और कल के डेट में मैंने आपको दिखाया था भाई 145 मिलियन Shiba Inu tokens को बर्न किया था सिर्फ एक सिंगल ट्रांजैक्शन में, यानी बर्निंग रेट अच्छा खासा पंप करते हुए नजर आ रहा है। साथ के साथ यहाँ पर अगर इथेरियम वेल की होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर हम फ्लिप डाउन कर चुके हैं फर्स्ट रैंक को, क्योंकि अभी तक हम एक रैंक पे चल रहे थे लेकिन आज हम चौथे रैंक पे बने हुए हैं। यूएसडीटी, एसीएच और लोकस यहाँ पर टोकन हमारे टॉप पे टॉप 3 के टोकन बन चुके हैं और फोर्थ नंबर पे Shiba Inu बना हुआ है। हालांकि ये थोड़े टाइम के लिए रहेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रहेंगे, ये आज रह सकते हैं कल के लिए या 2-4 घंटे के लिए यहीं पर रहेंगे, उसके बाद Shiba Inu फिर से नंबर 1 की पोजीशन बना लेगा। अब बात करते हैं मार्केट की। भाई आज ओवरऑल मार्केट में क्या चेंज देखने को मिले, साथ के साथ Shiba Inu के प्राइस में क्या चेंज देखने को मिल रहा है। अगर ओवरऑल मार्केट की बात करें तो लगभग 5% से माइनस में चलती हुई नजर आ रही है ओवरऑल मार्केट।
बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन पिछले एक घंटे में 0.65% से माइनस में चलता हुआ नजर आ रहा है और पिछले 24 घंटे में लगभग 5% माइनस में है। इथेरियम की बात करें तो पिछले 24 घंटे में लगभग 6% माइनस में है और लगभग पिछले एक घंटे से 0.27% प्लस में आने की कोशिश किया इथेरियम ने। Shiba Inu की प्राइस पे आते तो Shiba Inu भी लगभग 2.47% तो यहाँ पर करंटली है 2.47% और रैंक की बात करें तो अब हम 13 रैंक से फ्लिप डाउन करके 14 रैंक पे आ चुके हैं। यहाँ पर प्राइस ग्राफ में आपको दिखा देता हूं क्योंकि सडनली डिक्रीज हुआ था प्राइस बिटकॉइन के क्रैश डाउन होने के कारण और इथेरियम भी माइनस में जाने के कारण। ये आपको एक बड़ी सी पीक दिख रही होगी एकदम सडन डाउन की, लेकिन उससे पहले बढ़िया पंप भी किया था Shiba Inu के प्राइस ने, लेकिन एक सडन डाउन हुआ मार्केट के बीच में ओवरऑल, और जिसके कारण प्राइस में एकदम गिरावट देखने को मिली है यहाँ पर। लेकिन अच्छी चीज़ ये है भाई, जैसे ही गिरावट देखने को मिली तभी यहाँ पर मैक्सिमम बायर्स मैक्सिमम ट्रेडर्स आ चुके हैं ट्रेड करने के लिए और जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो प्लस में चलना स्टार्ट हो चुका है, लगभग 8% प्लस में चलता हुआ नजर आ रहा है। तो गाइस यही थी इस वीडियो के बीच में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह का अपडेटेड वीडियो यहाँ पर मैं लाता रहता हूँ। Thank you guys.